हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल totalhelp पे। तो दोस्तों, आपके लिए मैं आज चालीस हज़ार के अंदर तीन ऐसे लैपटॉप लेके आया हूं जो आपके लिए एकदम परफेक्ट होंगे, जिसमें आप गेमिंग, स्टडी या एडिटिंग, यूट्यूब चैनल है तो वीडियो एडिटिंग कर सकते हैं। काफ़ी कुछ होम यूज के लिए स्टूडेंट लेवल पर आप उसको यूज कर सकते हैं, जो कि बहुत ही अच्छे ब्रांडेड लैपटॉप मैं बताऊंगा जो चालीस हज़ार के अंदर होंगे। तो जो सबसे पहले मेरे पास जो लैपटॉप आता है वो है लेनोवो। लेनोवो का है वी फिफ्टीन, दो हज़ार इक्कीस का मॉडल है ये, Intel Core i3, यानी i3 10th generation का ये लैपटॉप है, जिसकी डिस्प्ले की बात करें तो 15.6 इंच की फुल एच डी आप डिस्प्ले पर देख सकते हैं, फुल एच डी, जो कि बहुत ही अच्छी डिस्प्ले होती है, I P S display इसमें आपको दी गई है। और वहीं हम अगर हम रैम की बात करें तो रैम इस पर आप देख सकते हैं चार जी बी और चार जी बी रैम दे रखी है और डी डी आर फोर की रैम है जो कि बहुत ही अच्छी है और दो सौ छप्पन G B S S D है। तो दोस्तों, इसमें हार्ड डिस्क ना होकर के एस एस डी दे रखी है। आप जानते होंगे, अगर नहीं जानते तो मैं आपको बता दूं, जो हार्ड डिस्क होती है और जो एस एस डी होती है, आपकी हार्ड डिस्क के मुकाबले एस एस डी की रीड और राइट की स्पीड क्या होती है, बहुत ही ज़्यादा होती है। अगर आपका लैपटॉप या पीसी हार्ड डिस्क वाला है और एक का लैपटॉप या पीसी एस एस डी वाला है, तो आप उसमें देखेंगे जो बूटिंग टाइम होता है स्टार्टिंग का, विंडो ओपन टाइम कह सकते हैं उसे, जो हार्ड डिस्क वाला होता है उसका करीब 30 से 40 सेकंड का होता है या एक मिनट से भी ऊपर चला जाता है। लेकिन जो एस एस डी होता है उसका 7 से 15 सेकंड इतने में आपका क्या हो जाता है, बूटिंग टाइम कंप्लीट हो जाता है। तो इसमें देख सकते हैं दो सौ छप्पन जी बी की एस एस डी दे रखी है और Windows 10 Home इस पर दे रखी है और साथ में माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस भी आपको दे, दे रखा है। तो बाकी हम देखते हैं इसकी प्राइस। प्राइस की तरफ आप जा सकते हैं, जैसे कि आपको देख सकते हैं सैंतीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये इसकी प्राइस है। अब हम करते हैं इसके स्पेसिफिकेशन के बारे में बात। आप देख सकते हैं कमेरिकल ग्रेड ड्यूरेबल लैपटॉप है, सिक्योर लैपटॉप है, T P M two point zero trusted platform module for secure, आप इस पर देख सकते हैं। और ये 180 डिग्री मेटल अलॉय हिंग्स है इसमें, टेस्टेड फॉर तीस हज़ार साइकिल, यानी जो इसकी हिंग्स है, डिस्प्ले है, वो क्या होती है, 180 डिग्री तक क्या हो जाती है, बैंड हो जाती है। और इसको तीस हज़ार बाद क्या कर रखा है, टेस्ट भी कर रखा है कंपनी की तरफ से, यह दावा है।
प्रोसेसर के बारे में मैंने आपको बता ही दिया, tenth generation core i three इसका प्रोसेसर है। जो बेस्ट स्पीड है इसकी 1.2 गीगाहर्ट्ज़ से मैक्सिमम स्पीड जो जाती है 3.4 गीगाहर्ट्ज़ तक इस पर जाती है। इस पर आप देख सकते हैं दो कोर्स हैं, चार एम बी स्मार्ट कैच इसमें डाटा सेव हो सकता है। और जो ऑपरेटिंग सिस्टम है प्री लोडेड Windows 10 Home, जो इसका दोस्तों इसमें बेनिफिट आपको देखने को मिलता है, जो प्री लोडेड क्या है विंडो 10 आपको देखने को मिलती है। नहीं तो अगर आपको इसमें अगर डॉस पे लेना चाहोगे तो इसकी विंडो विंडो सात से चौदह हज़ार के बीच में आपको देखने को मिलेगी, जो विंडोज़ होम मिलेगी। तो इस पर आपको ये बेनिफिट मिल जाता है कि प्री लोडेड Windows 10 आपको देखने को मिलती है, वो भी लाइफ टाइम वैलिड। ये नहीं कि एक साल दो साल के लिए ट्रायल दिया जाएगा, इसमें देख सकते हैं लाइफ टाइम वैलिड आपको देखने को मिल रही है। तो ये इसका क्या है एडवांटेज है। अब डिस्प्ले की बात करें तो हम मैंने बताया था कि 15.6 इंच इसकी आपकी उन्नीस बीस हज़ार अस्सी यानी फुल एच डी डिस्प्ले आपको देखने को मिलती है एंटी ग्लेयर टेक्नोलॉजी के साथ। अब इसमें हम कुछ कनेक्टिविटी की बात करें तो देख सकते हैं कि इसमें वाईफाई भी मिलेगा, ब्लूटूथ 4.2 है। ब्लूटूथ में थोड़ा ये पीछे है क्योंकि इस टाइम पे ब्लूटूथ 5.1 या उससे भी ऊपर आ चुके हैं। ऑडियो पे देखेंगे तो आपको 1.2 वाट के दो डॉल्बी ऑडियो स्पीकर आपको देखने को मिलेंगे दो। मेमोरी चार जी बी है, D D R four RAM के साथ आती है, एस एस डी दो सौ छप्पन जी बी है। Design battery thin and light, laptop 180 degree hinge laptop. Laptop weight का है जो आपका 1.85 के जी है, यानी आपका वेट भी लगभग लगभग ठीक ठाक ही है, ना ज़्यादा भारी है ना ज़्यादा लाइटली है। बैटरी लाइफ है पाँच से साढ़े पाँच घंटे आपको देखने को मिल जाएगा। Pre installed software Microsoft Office home and student 2019 आपको देखने को मिलेगा। इनसाइड जो बॉक्स के अंदर मिलेगा आपको लैपटॉप मिलेगा, चार्जर मिलेगा, यूजर मैनुअल मिलेगा। अब हम करते हैं अपने कुछ पोर्ट्स की बात। पोर्ट्स में देखेंगे तो आप आपको दो U S B three point one generation first यानी दो यू एस बी पोर्ट मिलेंगे आपको 3.1 जनरेशन फर्स्ट के, और एक यू एस बी मिलेगा आपका 2.0, और साथ में एक H D M I port देखने को मिलेगा, एच डी कार्ड रीडर मिलेगा, ऑडियो कॉम्बो जैक मिलेगा और ऑप्टिकल डिस्क आपको नहीं देखनी पड़ेगी। वैसे भी ऑप्टिकल डिस्क की ज़माना धीरे धीरे ख़त्म हो रहा है, लेकिन अभी भी जो प्राइस रेंज के लैपटॉप हैं उसमें आप ऑप्टिकल डिस्क भी आप देखने को मिलेगा। इस रेंज पर ऑप्टिकल डिस्क आपको नहीं देखने को मिलेगी। तो दोस्तों ये रहा आपका लैपटॉप के कुछ कुछ स्पेसिफिकेशन आप देख सकते हैं। तो दोस्तों जो हमारा दूसरे नंबर पर लैपटॉप आता है वो आता है एचपी के तरफ से, एच पी फिफ्टीन। ये आपको tenth generation Intel core i three thin and light आपको 15.6 inch full H D डिस्प्ले देखने को मिलेगी। इसमें आपको एट जी बी रैम और one T B hard disk, इस पर आप ध्यान से देख सकते हैं कि इसमें SSD नहीं है। रैम भी इसमें एट जी बी है और हार्ड डिस्क भी वन टी बी है। एम टू स्लॉट देखने को मिलेगा, Windows 10 देखने को मिलेगी, MS Office जेट ब्लैक one point seven four K जी आपको इसका वेट देखने को मिलेगा। जो इसकी प्राइस है, प्राइस में आप देख सकते हैं चालीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये आपको इसकी प्राइस देखने को मिलेगी। अब हम बात करते हैं इसके डिटेल स्पेसिफिकेशन के बारे में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके कुछ स्पेसिफिकेशन आपके दिए हैं। ये आप देख सकते हैं free upgrade to Windows 11 when available, disclaimer, the Windows 11 upgrade will be delivered late 2021 into 2022, timing varies by device. तो इसमें आपको जैसे ही विंडो 10 अवेलेबल हो जाएगा, ये विंडो 10 का अपग्रेड वर्जन आपको देखने को मिल जाएगा 2021 या 2022 तक। प्रोसेसिंग के बारे में आप प्रोसेसर के बारे में बात करें तो 10 generation Intel core i3 आपको देखने को मिलेगा, जो 2.1 गीगा हर्ट्ज बेस्ड फ्रीक्वेंसी के साथ आएगा और जो इसकी मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी होगी 4.1 गीगा हर्ट्ज आपको देखने को मिलेगी टर्बो बूस्टर टेक्नोलॉजी के साथ। चार M B L three cache two cores आपको देखने को मिलेगी। मेमोरी मैंने बता दिया आपको eight G B D D R four आपको दो हज़ार छः सौ छियासठ मेगा हर्ट्ज रैम की क्लॉक स्पीड देखने को मिलेगी और एट जी बी आपको वन गुणा एक G B upgradable up to सोलह जी बी तक आज इसमें रैम स्टोर कर सकते हैं। स्टोरेज आपको वन टी बी की जो चौवन सौ आर पी एम की साटा हार्ड डिस्क का आपको एम टू स्लॉट अवेलेबल, साथ में इसके एम टू स्लॉट भी अवेलेबल है। डिस्प्ले साइज है जो पंद्रह पॉइंट सिक्स इंची का फुल एच डी डिस्प्ले आपको देखने को मिलेगा। जो इसकी माइक्रो एंटी ग्लेड 222 निट्स आपकी ब्राइटनेस आपकी जो दे रखी है ठीक ठाक ही है, उतनी खास भी नहीं कह सकते हैं। अब हम इसके कुछ क्वेश्चन और आंसर की तरफ बढ़ते हैं। Can I add N V M E S S D on this laptop? Yes, तो आप इसमें N V M E S S D भी आप इंस्टॉल कर सकते हैं। और do we have to pay for activating MS Office, तो ये नो कह रहा है। Can we added eight G B RAM, तो ये बोल रहे हैं hello Shiva, the unit had eight G B RAM and you can add another eight G B RAM. तो ये कह रहे हैं कि एट जी बी के साथ तो ये आता ही है, आप इसमें एक्स्ट्रा एट जी बी भी रैम, रैम इंस्टॉल कर सकते हैं। Can we add S S D to it? Yes. तो ये रहे कुछ इसके सवाल जवाब, आप देख सकते हैं।
एचपी के तरफ से ये एक लैपटॉप आप परचेस कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दे दूंगा। और इससे पहले जो Lenovo का लैपटॉप था उसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन पर देख साथ में दे दूंगा, आप वहां से जाके अमेज़न से बाई कर सकते हो। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें।